आपका बहुत बहुत स्वागत है और अगर आप मिल्क कलेक्शन सेंटर लगाना चाहते हैं दूद इकठा करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखिए हैं मेरा नाम अमर्दीप सिंग चटा है और मैं चटा सेल्स का डिरेक्टर हूँ ये एकठा के सेट को हम सुमो इंपार्ट कहते हैं ये मिल्क कलेक्शन सेंटर पर लगता है मैं आपको एक एक प्रॉडक्ट के बारे में बताता हूँ सबसे इंपार्ट है सुमो इंपार्ट मिल्क एनलाइजर इसको हम 3-1 यूनिट बुलाते हैं इसके अंदर दूद को मिक्स करने के लिए स्टर लगा हुआ है दूद को analyze करने के लिए milk analyzer है keyboard है entry करने के लिए और printer है जो आपकी reports इससे print होगी तो दूद collection के अंदर दो ही चीज़े important है एक तो milk का analysis उसके अंदर fat कितना है SNF कितना है पानी तो नहीं मिला हुआ दूसरा कि जो भी दूद देगा उसका आपको हिसाब रखना पड़ेगा calculate करना पड़ेगा कि रुपे का दूद है कि वैल्यू का दूद है जो भी आपका rate chart है उसके हिसाब से आप दूद की पर्ची बनाएंगे उसके आप पैसे देगे तो ये सारा हिसाब किताब भी रखेगा और आपके दूद का एनलेसिस भी करेगा कि दूद सही कॉलिटी और सही गुनवत्ता का दूद आपको मिला है क्या नहीं तो जैसे कि भी बने बताया इससे आप चेक करेंगे साथ ही में आपको एक RDU भी दिया जा सकता है जो RDU है ये आप इसको remote display unit कहते हैं आप इसको दूर रख सकते हैं कहीं यहां अगर आप ता रूम है रूम के बार रख सकते हैं कि दूर से भी कोई बड़ा बड़ा अक्शरों में देख ले कि कितना fat था कितना SNF था कितना kg दूद हमने लिया और उसका क्या प्राइज दिया और total amount कितना था साथ ही ये wing scale होगा wing scale का भी अपना display है आप यहां जो भी बरतन आएगा can आएगा रख के उसका weight कर सकते हैं ये टीनों unit आपस में synchronized हैं connected हैं आप डूद करीदेंगे यहां दूद का weight करेंगे दूद का sample यहां डालेंगे automatic जो दूद का weight है यह हमारा milk analyzer unit उसको अपने feed कर लेगा और सिरफ enter रवाते ही आपके पास पूरी slip निकल जाएगी जिससे की आप अपना milk collection center बहुत अच्छे से और आराम से चला सकते हैं आपका यह video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको यह video पसंद आए तो इसको जरूर share कीजिए like कीजिए इस channel को subscribe कीजिए bell icon को press कीजिए जिससे आपको regular updates मिलते रहें daily machine के बारे में अगर आपके कोई सवाल हो या कोई सुजाव हो तो नीचे comment box में जरूर डाले हम उसका खुशी से जवाब देंगे